सपा का गढ़ भेदने के लिए BJP का दांव किस पर? क्या इलाहाबाद से कटेगा रीता बहुगुणा का पत्ता? नमस्कार, आप देख रहे हैं द khabardar news. तो चलिए रुक करते हैं आज की प्रमुख और बड़ी खबर पर। लोकसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान जल्द हो रहा है। उससे पहले तमाम पार्टियां उम्मीदवार चुनने में लग गई हैं। कुछ राज्यों में इंडिया अलायंस के दलों के बीच सीट शेयरिंग को लेकर डील भी हो गई है। हालांकि BJP और कांग्रेस ने उम्मीदवारों को लेकर अपने पत्ते नहीं खोले हैं। इसी बीच दी khabardar news के तहत आप, आपको ग्राउंड रिपोर्ट के आधार पर यूपी की इलाहाबाद और मैनपुरी सीट, मध्य प्रदेश की जबलपुर सीट और नॉर्थ मुंबई सीट का हाल बता रहे हैं। जाने समाजवादी पार्टी के गढ़ मैनपुरी सीट को भेदने के लिए BJP किस पर दाव लगाएगी। इलाहाबाद सीट उत्तर प्रदेश के प्रयागराज शहर की बड़ी अहमियत है। ये पहले इलाहाबाद कहलाता था। देश के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू और दूसरे पीएम लाल बहादुर शास्त्री, मशहूर शायर अकबर इलाहाबादी और, और फिराक गोरखपुरी इलाहाबाद से ही है। निराला और हरिवंश राय बच्चन जैसे नामी कवि सभी इलाहाबाद से आए हैं। इस बार इलाहाबाद में किस पर दाव लगाएगी BJP? इस बार इलाहाबाद से BJP किसे टिकट देगी, इस पर अटकलें तेज हैं। यहां से टिकट पाने वालों में सबसे पहला नाम नंद गोपाल गुप्ता नंदी का चल रहा है। नंदी यूपी के कैबिनेट मंत्री हैं और इस सीट से BJP के प्रबल दावेदार हैं। उनकी पत्नी अभिलाषा गुप्ता नंदी का नाम भी इस सीट से चर्चा में है, जो इस समय प्रयागराज की मेयर है। BJP की ओर से तीसरा नाम यहाँ की मौजूदा सांसद रीता बहुगुणा जोशी का है, जो उत्तर प्रदेश की पूर्व मंत्री भी हैं। रीता बहुगुणा उत्तर प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष भी रह चुकी हैं। इनके पिता हेमवती नंदन बहुगुणा राज्य के मुख्यमंत्री थे। कांग्रेस पार्टी किस पर दिखाएगी भरोसा? कांग्रेस के पूर्व विधायक अनुग्रह नारायण सिंह इलाहाबाद से टिकट के मजबूत दावेदार माने जा रहे हैं। आराधना मिश्रा का नाम भी लिस्ट में है। मिश्रा रामपुर खास की मौजूदा विधायक हैं और कांग्रेस के वरिष्ठ नेता प्रमोद तिवारी की बेटी हैं। इलाहाबाद से तीसरे कांग्रेस उम्मीदवार के तौर पर मुकुंद तिवारी का नाम चर्चा में है, जो उत्तर प्रदेश कांग्रेस के महासचिव हैं। मैनपुरी सीट उत्तर प्रदेश। अब बात करते हैं उत्तर प्रदेश की मैनपुरी सीट की। ये सीट समाजवादी पार्टी का गढ़ रही है। इस सीट के वोटरों में यादव सबसे अधिक हैं, करीब चार से कट करीब साढ़े चार लाख। उसके बाद शाक्य समाज के लोग आते हैं। समाजवादी पार्टी के संस्थापक और उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री मुलायम सिंह यादव यहां से लड़ते आए हैं। 2019 का चुनाव भी उन्होंने यहां से जीता था। उनके निधन के बाद इस सीट पर उपचुनाव हुआ। मुलायम की बहू और अखिलेश यादव की पत्नी डिंपल यादव यहां से मौजूदा सांसद हैं। BJP किस पर दांव खेलेगी?
समाजवादी पार्टी के इस किले को भेदने के लिए BJP प्रेम सिंह शाक्य पर दाव लगा सकती है। लिस्ट में उनका नाम सबसे ऊपर है। शाक्य 2019 में मुलायम सिंह यादव के खिलाफ इसी सीट से लड़े थे। वो शाक्य समुदाय से आते हैं, जिनकी आबादी यादवों के बाद इस इलाके में सबसे ज्यादा है। इसके अलावा डिंपल यादव के खिलाफ पिछला उपचुनाव लड़ चुके पूर्व सांसद और पूर्व विधायक रघुराज सिंह शाक्य को BJP मैनपुरी से टिकट दे सकती है। ये भी कहा जा रहा है कि BJP इस सीट से डिंपल यादव को चुनौती देने के लिए किसी फिल्म स्टार या फिर कोई और चर्चित चेहरे को उतार सकती है। जबलपुर सीट मध्य प्रदेश। यूपी के बाद अब बात करते हैं मध्य प्रदेश की जबलपुर सीट की। जबलपुर को मध्य प्रदेश का न्यायिक राजधानी भी कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पर हाई कोर्ट और राज्य न्यायिक अकेडमी है। यहाँ मध्य प्रदेश के न्यायाधीशों को ट्रेनिंग दी जाती है। जबलपुर सीट फिलहाल BJP के कब्जे में है। कांग्रेस किसे बनाएगी उम्मीदवार? कांग्रेस के लखन घनघोरिया का नाम इस सीट पर सबसे आगे चल रहा है। घनघोरिया कमलनाथ सरकार में सामाजिक न्याय और कल्याण मंत्री रह चुके हैं। फिलहाल जबलपुर पूर्व क्षेत्र से विधायक हैं। दिनेश यादव का नाम भी चर्चा में है। दिनेश यादव पूर्व पार्षद और नगर कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष हैं। BJP किसको देगी मौका? जबलपुर सीट पर BJP की तरफ से कई नाम चर्चा में हैं। एडवोकेट प्रशांत सिंह आरएसएस के सक्रिय सदस्य हैं। अगर BJP उन्हें टिकट देती है तो ये उनका पहला चुनाव होगा। इस सीट पर BJP की ओर से युवा चेहरे आशीष दुबे का भी नाम चर्चा में है। दुबे भारतीय जनता पार्टी ग्रामीण के अध्यक्ष रहे हैं। ये एक पारंपरिक BJP परिवार से आते हैं। नॉर्थ मुंबई सीट मुंबई। आखिर में बात मुंबई की। छह लोकसभा सीटों में से एक सीट नॉर्थ मुंबई की करती है। 2019 में यहां से BJP के गोपाल शेट्टी ने एक्ट्रेस और कांग्रेस की उम्मीदवार उर्मिला मातोंडकर को हराया था। यहां, यहां कुल नौ लाख नवासी हजार सात सौ उनसठ वोट पड़े थे। गोपाल शेट्टी के खाते में सात लाख छह हजार सात सौ अठहत्तर वोट आए थे। उर्मिला को सिर्फ दो लाख इकतालीस हजार चार सौ इकतीस वोट मिले थे। BJP किसे बनाएगी प्रत्याशी? ये सीट BJP का गढ़ मानी जाती है। इस चुनाव में BJP फिर से गोपाल शेट्टी पर दाव लगा सकती है। हालांकि शेट्टी की उम्र लगभग सत्तर हो चुकी है। दूसरा नाम विनोद तावड़े का चल रहा है। तावड़े नॉर्थ मुंबई लोकसभा के अंदर आने वाली बोरीवली विधानसभा से 2014 से 19 तक विधायक रह चुके हैं। उनका पीआर पब्लिक रिलेशन बड़ा ही अच्छा माना जाता है। फिलहाल वह राष्ट्रीय महासचिव है। नॉर्थ मुंबई सीट पर फिल्म स्टार गोविंदा का नाम भी चर्चा में है। गोविंदा BJP के सहयोगी आरपीआई से टिकट मांग रहे हैं। हालांकि इसकी संभावना बहुत कम है। उन्होंने 2004 में इस सीट से राम नाईक को शिकस्त दी थी। खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही। फिर होगी आपसे मुलाकात ऐसी किसी बड़ी और खास खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए द khabardar news।
अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
अपने सपनों का घर बना रहे हैं। एपी कंस्ट्रक्शन सॉल्यूशंस आपके लिए तैयार है। मजबूत सिविल इंजीनियरिंग से लेकर आकर्षक वास्तुकला और विशेषज्ञ वास्तु परामर्श तक हम आपके सपने को साकार करते हैं। वास्तुकला, वास्तु और हुनर इतने बढ़िया। दिए गए नंबर पर कॉल करें और अपने घर के डिजाइन को चमकाएं।
Please visit the Mountain Cafe and Bakery for fast food nearby Sohagi Bypass.
Shifting की टेंशन अब no tension. Shift go packers and movers है ना, जो आपके घर के पूरे सामान के साथ आपकी बाइक व कार को सुरक्षित एवं जिम्मेदारी के साथ आपके घर तक पहुंचाता है। तो अब देर किस बात की, आज ही संपर्क करें double eight two one triple zero seven one seven.